है है अगाइज वेलकम वेक्तों माई यूटुब चैनल जो गाईज आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि मैंने गोप्रो हीरो सेशन क्यों पॉचेस किया किस रिजन की वज़ेशे पॉचेस किया सेशन में आप रेकॉर्ड कर सकते हो हाइस वीडियो एट 1440 पिक्सल्स एट 30 फ्रेम्स पर सेकेंड या फिर 1080 पिक्सल्स एट 60 फ्रेम्स पर सेकेंड जो कि अच्छा है और आपको यह बज़ेट के हरे कैमेरा में मिल जाएगा आप इसमें फोटो पी क्लिक कर सकते है एट 8 प्रो है तो वाटरप्रूफ तो हो गई तो 33 फीट तक आप या 10 मिटर तक आप इसे पानी में लेके जा सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सिंपल वट टच बटन कंट्रोल हो आपको बाद में बताऊंगा वीडियो में और जो बाकी जो फीचर से आपको सामने आपके स्क्रीन पर दिख रहे है वह तो नॉर्मल है और कोई भी बज़ेट के एक्षन कैमेरा में आपको वैसे मिल जाते एट प्रेजन पे गोपरो हीर बार तो गहीं चुका है इसकी बिल्ट को बात करें तो इसकी बिल्ट कॉलिटी काफी ज्यादा ऑसम है तो यह कैमेरा एकदम रफ एट आफ यूस के लिए काफी अच्छा है कुछ होने नहीं वाला है यह कैमेरा को इतने जल्दी रेड वाला बटन जो आपको दिख रहा है वह वन क्लिक स्टॉप एंपले बटन यह बटन को क्लिक करके आप अपने वीडियो को रेकॉर्ड करना स्टार्ट कर सकते हैं या फिस टॉप भी कर सकते हैं तो इतना कॉम्प्लिकेटेट कुछ तो प्रोसीजर है नहीं इसमें अभी आपको यह बटन दिख रहा है वह वाइफ डोर और वाटरपूरूफ डोर के पीछे आपको मिल जाएगा माइक्रो एश्डी कार्ड स्लॉट और यूस्बी चार्जिंग स्लॉट इसके लिए आपको कोई अलग से चार्जर पर्जेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपका जो नॉर्मल वाला घर का चार्जर है वही करनेट हो जाएगा गोप्रो से और आपका गोप्रो आसानी से चार्ज हो जाएगा अभी मैं आपको कुछ वीडियो क्लिप्स प्ले करके दिखाता हूँ अलग-अलग फ्रेम रिट्स में और आपको पता चल जाएगा आपको अंदाज अलग जाएगा कि अलग-अलग झाल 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 Here we go अब ही आपने सारे दिन के वीडियो जेके तो गोप्रो एक दम आसम रेकॉर्ड करता है एक दम लाइट में एक दम डेटाइम मोड में पर अब आसम एक दम लाइट मोड में राद के टाइम बेल्कुल बेकार वीडियो जाते हैं और उसके वीडियो आट-पुट जो कैसे यूट्टूब में ने कर सकते हैं कि दिन के टाइम में गोप्रो इस दब बैस और रात के टाम गप्रो अच्छा है पर फीरो सेशन काफी अच् चाफी चहते रेकॉर्ड नहीं करता जो दिन के टाइप में अच्छे इम्गार्सेंच पोछ टोड़ा बहुत अउट जोगा होगा पोटोस को और नोलेच होगा अभी मैं कुछ नॉन एडिटेट पिक्स आपको डारेक्ली गोप्रो से क्लिक करने के बाद आपको भी प्ले करके बताता हूँ कि इसका अगला पॉंट जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है इसका टोटली वाटरपूरूफ होना सो आप देखी सकते हो से पानी डालने के बाद भी इसको कुछ नहीं होता है 33 फीट तक आप इसको अंदर पानी के अंदर लेके जा सकते हो जो कि इनफ है क्यों कि आप रोज वरो 33 फीट से भी जादा डीप पानी में नहीं जाने वाले हो सो वाटरपूरूफ टेस्ट के लिए में कुछ और वीडियो आपको प्ले करके दिखाने वाला हूँ जो हम थोड़े दिन पहले रेसार्ट गए थे मेरे दोस्त के बड्डे के दिन तो उसके वीडियो में आपको प्ले करके दिखा जा हूँ कि अब बात करते हैं इसके सबसे बड़े डिसएडवांटेज इसके बार में एक मोटर व्लॉगर के लिए एक मोटर व्लॉगर के लिए सबसे ज्यादा एसेंशेल जो चीजे वह एक एक एक्स्टरनल माइक सपोर्ट विल्कुल नहीं है और उसका सेकेंड जो में डिसएडवांटेज है वह है इमेज स्टेबलाइज़शन तो हाँ गाइस गोप्रो में इमेज स्टेबलाइज़शन भी नहीं है जो कि एक नॉर्मल एक एवरेज साथ हाट अजार के कैमेरा भी आजकल मिल जाते हैं तो गोप्रो का एक डिसएडवांटेज है अगर यह दोनों फीचर इसमें दिये गए नहीं है तो इसका प्राइस ठोड़ा लो कर दिना चाहिए ता कंपनी वालों ने पर ऐसा हुआ नहीं है डे के टाइम में इसके वीडियो काफी अच्छे आते और एक्स्टरनल माइक इसमें नहीं सपोर्ट होता तो भी इसका जो माइक है जो दो माइक इसमें दिये गए है बिल्ट वह भी काफी अच्छे रेकॉर्ड करते हैं पर एक्स्टरनल माइक का फील होता है मजा आता है उससे रेकॉर्ड करने के लिए वीडियो और आपको जोर से भी बोलना नहीं आप आते है इस पार्ट पर क्या आपको एक कैमेरा पर्चेस करना चाहिए या नहीं करना अगर आप चालू करने वाले एक मोटर व्लागिंग चैनल यूटूब पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि गोप्रो हीरो सेशन बिल्कुल पर्चेस मत कीजिए कोई एसा कैमेरा पर्चेस कीजिए जिसमें आपको इमेज स्टेबलाइशन और एक्ट्रनल माइक का पर्चेस यही ता अज की इस वीडियो के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन टेक केर और बाए बाए